हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज के वीडियो में आपके लिए लेकर आए हैं भूगोल के बेस्ट थर्टी फाइव क्वेश्चन। और अगर आपको हमारे ये प्रश्न और हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाइक एंड शेयर करिएगा। शुरुआत करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा बांध सबसे लंबा है? भारत के जो बांध हैं उनमें सबसे लंबा बांध जो है वो हीराकुंड बांध है, जो महानदी पर बना हुआ है। और अगर पूछा जाता है सबसे ऊंचा बांध तो भाखड़ा नांगल बांध, तो इसका हो जाएगा सी। हल्दिया तेल शोधक कारखाना स्थित है। हल्दिया तेल शोधक कारखाना जो है ये पश्चिम बंगाल में स्थित है। डी विकल्प सही हो जाएगा, पश्चिम बंगाल में। सिमलीपाल राष्ट्रीय पार्क, जो सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान है ये ओडिशा में स्थित है, ओडिशा, पहला ही विकल्प सही हो जाएगा। चौथा, हीराकुंड बांध किस नदी पर बनाया गया है? अभी ऊपर प्रश्न आया था, ये महानदी पर बना हुआ है और ओडिशा में बना हुआ है, तो बी विकल्प सही हो जाएगा और ये सबसे लंबा बांध है। निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा जम्मू कश्मीर में है? इनमें से दर्रा पूछ रहा कौन सा जम्मू कश्मीर में है, तो जम्मू कश्मीर में इसमें जोजीला दर्रा जो है, जोजीला, ला का मतलब दर्रा ही होता है, जोजी दर्रा कह लो या जोजी ला, ये तिब्बती भाषा का शब्द है और ला का मतलब होता है दर्रा। तो जोजीला जो है ये जम्मू कश्मीर में स्थित है। बाकी नाथुला जो है ये सिक्किम में स्थित है, सिक्किम और तिब्बत को जोड़ता है ये नाथुला दर्रा है। और सिपकीला दर्रा जो है ये हिमाचल प्रदेश में किन्नौर जिला है, हिमाचल प्रदेश में किन्नौर जिला है, किन्नौर जिला उसको तिब्बत से जोड़ता है। लिपुलेख थागला दर्रा जो है ये उत्तराखंड में स्थित है, ये वाला, तो इसका ए सही हो जाएगा, ये वाला विकल्प। पांचवें का क्या हो जाएगा, ये वाला जोजिला जम्मू कश्मीर में पूछ रहा है। भारत में सर्वाधिक पटसन जूट का उत्पादन करने वाला राज्य, पटसन या जूट जो है वो सबसे ज़्यादा पश्चिम बंगाल में होता है, सी विकल्प सही हो जाएगा। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी महाराष्ट्र के नासिक जिले में है? महाराष्ट्र के नासिक जिले में कौन सी नदी बहती है? तो इनमें गोदावरी नदी जो है वो नासिक में बहती है। आठ है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर तेल शोधक कारखाना है? किस स्थान पर तेल शोधक कारखाना है? इन चार विकल्पों में से बरौनी में है, बरौनी। आठ का हो जाएगा बी, बरौनी जो है ये बिहार में है। इसमें इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन जो है उसका ये तेल शोधक कारखाना है बिहार में। भारत का सबसे पहला तट आधारित आधुनिक एकीकृत इस्पात संयंत्र कहाँ है? ये इस्पात संयंत्र जो है ये विशाखापट्टनम में है, डी विकल्प सही हो जाएगा। दसवां, राजघाट बांध किस नदी पर स्थित है? राजघाट बांध जो है ये उत्तर प्रदेश में स्थित है और ये बेतवा नदी पर है, सी विकल्प सही हो जाएगा, बेतवा नदी पर है ये, और ये ललितपुर जिले में है, ललितपुर यूपी में है। और ये एमपी जो एमपी मध्य प्रदेश और यूपी इन दोनों की ये साझा अंतर्राज्यीय परियोजना जल विद्युत परियोजना है। राजघाट बांध जो है ये अंतर्राज्यीय जल परियोजना है एमपी और यूपी की।
निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रेणियाँ तमिलनाडु में नहीं है? कौन सी पर्वत श्रेणियाँ तमिलनाडु में नहीं है? तो ये जो नाला माला पहाड़ियाँ हैं ये तमिलनाडु नहीं है, ये आंध्र प्रदेश के रॉयल सीमा क्षेत्र और तेलंगाना की पूर्वी सीमा, रॉयल आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में ये स्थित हैं। टेहरी बांध को पानी किस नदी से मिलता है? टेहरी बांध जो है उत्तराखंड में बना हुआ है, ये भागीरथी नदी को, भागीरथी नदी जो है उससे इसको पानी मिलता है, जो आगे जाकर के ये अलकनंदा मिलकर के गंगा बन जाती है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी रिफ्ट घाटी से होकर बहती है? रिफ्ट घाटी से होकर नर्मदा बहती है, सी विकल्प सही हो जाएगा। चौथवा है दफला तथा सिंगफो जनजातियाँ निम्नलिखित में से किस प्रदेश में पाई जाती हैं? तो ये अरुणाचल प्रदेश में पाई जाती हैं, दफला और सिंगफो। तमिलनाडु के तटीय भागों में जाड़ों में वर्षा की प्राप्ति निम्नलिखित में से किस मानसून से होती है? किससे होती है? मानसून पूछ रहा है। ये है उत्तर पूर्व मानसून। जब हमारे उत्तर भारत से वापस होता है मानसून, इसे हम कहते हैं लौटते मानसून की बारिश। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा तमिलनाडु में बारिश होती है उत्तर पूर्वी मानसून से, तो पहला विकल्प सही हो जाएगा। प्राचीन बंदरगाह नगर भृगुकच्छ निम्नलिखित में से किस नदी के मुहाने पर बसा है? किस नदी के मुहाने पर बसा है? ये नर्मदा नदी के मुहाने पर बसा है, डी विकल्प सही है। निम्नलिखित तटों में से कौन सा जुलाई तथा अगस्त महीने में साधारणतया शुष्क रहता है? तो ये रहता कोरोमंडल तट, ये तमिलनाडु में है। वहीं जहाँ पे जब यहाँ बारिश होती है तब उधर बारिश नहीं होती है, वहाँ पे शुष्क रहता है। जब यहाँ पे उत्तर भारत में बारिश खत्म हो जाती है तब वापस होता है, तब वहाँ पे बारिश होती है। तो ये ए वाला सही हो जाएगा। निम्नलिखित कृषि उपजों एवं उनके उल्लेख मुख्य उत्पादक क्षेत्रों में युग्म में कौन सा सही नहीं है, गलत कौन सा उसको बताना। जूट पश्चिम बंगाल में होता सही है, चीनी उत्तर प्रदेश सही है, और तिलहन गुजरात ये भी सही है, कॉफ़ी नहीं है जी, कॉफ़ी गलत है, आंध्र प्रदेश में नहीं कॉफ़ी होती, सी वाला, तो ये सी ही विकल्प सही हो जाएगा। जो गलत पूछ रहा है तो गलत सी सही हो जाएगा। अगला कार्डमम हिल्स, कार्डमम हिल्स या इलायची की पहाड़ियाँ जो हैं ये केरल में स्थित हैं, पहला विकल्प सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा बन सा या से बंदरगाह भारत में अरब सागर के तट पर स्थित हैं? तो नई न्यू मंगलोर या ये पनाम्बूर में स्थित है कर्नाटक में, ये भी है अरब सागर के तट पर। कांदला गुजरात में, ये भी अरब सागर के तट पर। कोचीन ये भी केरल में, ये भी अरब सागर के तट पर, जिसे कोच्चि कहा जाता है या कोचीन कहा जाता है। मारम गांव जो गोवा में है और ये भी अरब सागर में है। तो ये चारों हो जाएंगे अरब सागर के तट पर स्थित हैं। तो विकल्प हमारा हो जाएगा इसका सी, एक दो तीन चार। बिहार के किस क्षेत्र में ब्रह्मयोनि की पहाड़ियाँ पाई जाती हैं? ब्रह्मयोनि की पहाड़ियाँ गया में पाई जाती हैं, गया भारत बिहार में जो गया है वहाँ पे पाई जाती हैं। अगला बाईसवां है नाथुला दर्रा स्थित है। नाथुला दर्रा कहाँ स्थित है? नाथुला दर्रा जो है सिक्किम में स्थित है, जो सिक्किम और तिब्बत की सीमा को जोड़ता है, तिब्बत को जोड़ता है। इडुक्की जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? इडुक्की जल विद्युत परियोजना जो है केरल में स्थित है और ये पेरियार नदी पर है, केरल में है पेरियार नदी पर। निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य से होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है? कर्क रेखा जो है गुजरात से होकर गुजरात, राजस्थान से फिर मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम होकर कुल मिलाकर के आठ राज्यों से गुजरती है। तो इनमें जो विकल्प दे रखे हैं इनमें जिस राज्य से नहीं गुजरती है वो है मणिपुर, पहला ही विकल्प सही हो जाएगा। पच्चीस है सांभर झील किस राज्य में स्थित है? ये राजस्थान की और नमक उत्पादन के लिए बहुत ही प्रसिद्ध है।
निम्नलिखित में से भारत में किसके सर्वाधिक भंडार हैं? तो भारत में थोरियम के सबसे ज़्यादा भंडार हैं, बी विकल्प सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रेणी सबसे पुरानी है? पर्वत श्रेणी की अगर बात करें भारत में तो अरावली सबसे पुरानी पहाड़ियाँ हैं। अट्ठाईस, भारत में कुल कितने रेलवे जोन हैं? वर्तमान में भारत में अगर मेट्रो जोन को मिला लिया जाए तो उन्नीस रेलवे जोन हैं, तो डी विकल्प सही हो जाएगा। अगला है, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस प्रदेश में स्थित है? काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में स्थित है, ये विकल्प सही हो जाएगा। बेसाल्ट लावा कहाँ पाया जाता है? बेसाल्टी लावा जो है ये कहाँ पाया जाता है? बेसाल्टी लावा जो है ये पाया जाता है, बेसाल्टी लावा दक्कन ट्रैप में, दक्कन ट्रैप में पाया जाता है, पहला विकल्प सही है। बांधों और उन नदियों के जोड़े बनाइए जिन पर वे बने हैं। तो उकाई जो है, उकाई बांध जो है ये हमारा ताप्ती नदी पर है। चौथा हो जाएगा। राणा प्रताप सागर जो है ये चंबल नदी पर, तीसरा हो जाएगा। थीन बांध जो है ये रावी नदी पर, और हीराकुंड बांध जो महानदी पर। चार तीन दो एक, चार तीन दो एक, पहला ही विकल्प सही हो जाएगा। पेरियार जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? ये केरल में है, पेरियार नदी पर, दूसरा विकल्प सही हो जाएगा। दिल्ली को छोड़कर भारत में कुल कितने प्रांत हैं? वर्तमान में टोटल अट्ठाईस प्रांत हैं, पहले उनतीस थे क्योंकि जम्मू कश्मीर भी हो गया अब वो अलग, अब वो प्रांत नहीं रहा, तो दिल्ली को छोड़ दिया जाए तो प्रांतों की संख्या अट्ठाईस ही है, सी विकल्प सही हो जाएगा। चिल्का झील किस राज्य में स्थित है? चिल्का झील जो है ये ओडिशा में स्थित है, डी विकल्प सही हो जाएगा। और पैंतीस है दम्फा वन्यजीव अभ्यारण्य, दम्फा वन्यजीव अभ्यारण्य जो है ये कहाँ स्थित है? दम्फा वन्यजीव अभ्यारण्य मिजोरम में स्थित है, मिजोरम में, बी विकल्प सही हो जाएगा, बी विकल्प सही हो जाएगा, बी मिजोरम में है।